नमस्कार, Himachal Abhi Abhi देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अवंतिका खत्री। बात Himachal Pradesh की करेंगे, जहां पर कुदरत ने कहर बरपाया है। लगातार तीन दिन से हो रही मूसलाधार बारिश से प्रदेश में हाहाकार मच गया है। दो दिनों की ही अगर हम बात करें तो 20 से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है। सोमवार को यानी कि बीते दिन ही आठ लोगों की मौत हो गई है। कुछ लोग उफनती नदी नालों में बह गए हैं, जिनका अभी तक कोई सुराग नहीं लग पाया है। प्रदेश में अगर आज सुबह तक की बात करें तो बारह सौ के करीब सड़कें यातायात के लिए बाधित हैं। अभी भी हजारों सड़कें बंद पड़ी हुई हैं। हालांकि अगर हम बात करें तो राहत एवं बचाव कार्य भी चल रहा है, सड़कों को खोलने का काम भी किया जा रहा है। दो हज़ार पाँच सौ सतहत्तर के करीब बिजली ट्रांसफार्मर ठप पड़े हैं। Himachal Pradesh के अधिकांश क्षेत्रों में blackout है। पानी की जो सप्लाई है वो बुरी तरह से प्रभावित हुई है। एक हज़ार चार सौ अठारह जल आपूर्ति योजनाएं बताया जा रहा है कि अभी तक ठप पड़ी हुई हैं। हालांकि विभाग बहाली के लिए जुटे हुए हैं। लोगों को लाने के लिए, चाहे आप बात करें chandertal की, वहां तक भी रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। बर्फ अगस्त जुलाई के महीने में जिस तरह से बर्फबारी हुई है, ऊपरी इलाकों में जो लोग फंसे उन्हें लाने में दिक्कत जरूर हो रही है, लेकिन हेलीकॉप्टर की सहायता यहाँ पर ली जा रही है जगह जगह। लेकिन आज देखिए, अगर हम बात करें, मौसम भले ही साफ हो गया हो, लेकिन लैंडस्लाइड की घटनाएं आज भी पेश आ रही है। यानी कि देवभूमि में जो आफत आई है वो अभी कम नहीं हुई है। प्रदेश भर में जनजीवन पूरी तरह से बुरी तरह प्रभावित हो चुका है और हर जगह आपको मलबा ही मलबा नजर आएगा, हर जगह आपको रेस्क्यू ऑपरेशन चलता हुआ नजर आएगा, हर जगह तस्वीरें कुछ इस तरह की दिखाई देंगी जहां पर पुल बह चुके हैं, सड़कें टूट चुकी हैं, पानी उफान पर है। कई अगर ब्यास की बात करें, आप पार्वती की बात करें, अब धीरे धीरे नदियों का पानी शांत हो गया, लेकिन उसके बाद जो तबाही देखने को मिल रही है वो हर किसी को ये सोचने पर मजबूर कर रही है कि आखिर हमने प्रकृति के साथ जो खिलवाड़ किया, क्या प्रकृति ने ये अपना बदला मनुष्य से लिया है या फिर कुछ और है। खैर, इन सब के बीच में अगर आज की स्थिति की बात करें तो सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से भी आज मंडी और कुल्लू जिला में जहां पर सबसे ज्यादा तबाही हुई थी, इन इलाकों में सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने भी बरसात से हुए, बाढ़ से हुए नुकसान का हवाई सर्वे कर जायजा लिया। सारी स्थिति का उन्होंने मुआयना किया, पूरे क्षेत्र का आप कह सकते हैं कि उन्होंने हवाई सर्वे कर यहाँ पर जायजा लिया और सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू पहले ही ये स्पष्ट कर चुके हैं कि अधिकारियों को दिशा निर्देश दे दिए गए हैं, विभागों को दिशा निर्देश दे दिए गए हैं कि जल्द से जल्द जो राहत एवं बचाव कार्य है उसे जल्द से जल्द पूरा किया जाए, सड़कों को दुरुस्त किया जाए और जो पीने की समस्या है, पानी के पीने की समस्या जो है उसे बेहतर किया जाए, उसे दूर किया जाए ताकि जनता की एटलीस्ट जो आप कह सकते हैं कि दिनचर्या है वो पटरी पर आए। ये जो अस्त व्यस्त माहौल इस वक्त देवभूमि में है, इससे थोड़ा सा निजात आम जनता को मिले। हालांकि देखिए, अगर हम बरसात की बात करें, मानसून की बात करें, तो ये दूसरे ऐसी आप कह सकते हैं कि जब से मानसून शुरू हुआ है तो पहले ही दफ़ा आपने देखा कि जून महीने के 24 तारीख को जिस तरह से बारिश आई, काफ़ी नुकसान लेके आई। उसके बाद मानसून थोड़ा धीमा पड़ा और फिर अब जब बारिश बरसी तो कहर बरपा और इसी बीच करोड़ों करोड़ों का नुकसान प्रदेश को हो चुका है। स्थिति अभी भी Himachal Pradesh में सुधरी नहीं है। जहां एक और सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने हवाई सर्वे कर सारा जायजा लिया, मुआयना लिया, नुकसान का भी, स्थिति का भी, इलाकों का कि किस तरह अब वहां पर माहौल बना हुआ है। वहीं दूसरी ओर अगर हम बात करें नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की, तो उन्होंने भी बारिश से हुए नुकसान का जायजा लेने के लिए आज अपने गृह विधानसभा क्षेत्र जो है सराज वो पहुंचे हुए थे, जहां उन्होंने थुनांग पहुंचकर बाढ़ से हुए नुकसान का जायजा लिया। ये क्षेत्र आपको याद ही होगा, यहाँ का जो वीडियो था वो जबरदस्त तरीके से वायरल भी सोशल मीडिया पर आपको देखने को मिला होगा, क्योंकि जिस तरह ऊपर कहा गया कि ऊपर बादल फटने की घटना हुई और एक साथ जो मलबा यहाँ पर आया, सैकड़ों पेड़ उस मलबे के साथ बहकर नीचे आ गए, कई घरों को अपनी जद में ले लिया और हर तरफ तबाही ही तबाही देखने को मिली। हालांकि यहाँ पर मंडी प्रशासन ने एक जो बहुत बड़ा और अहम कदम उठा लिया था वो ये था कि समय रहते इस इलाके को उस वक्त उस दिन जो है खाली करवा लिया था जिस दिन यहाँ पर तबाही हुई थी, और उसी वजह से जो जानी नुकसान है वो यहाँ पर ना के बराबर है। लेकिन उसके अलावा अगर आप माल की बात करें, यहाँ पर घरों की बात करें, तीस के करीब ऐसे घर हैं जो पूरी तरह से डैमेज हो गए हैं, यानी कि मलबे में दब चुके हैं, लोगों के आशियाने उनसे छीन चुके हैं और प्रकृति ने यहाँ पर अपना रौद्र रूप दिखाया था। अभी भी आप देख रहे हैं कि इस इलाके में काम चल रहा है, साफ सफाई का काम चल रहा है, लोग अपने घरों को देख रहे हैं कि कहाँ कितना नुकसान हुआ है, क्या बचा है, कितनी पूंजी उनकी जा चुकी है। और इस इस सब सिचुएशन का जायजा लेने के लिए खुद नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर भी पहुंचे, पीड़ितों से भी उन्होंने मुलाकात की और ये तबाही का मंजर उन्होंने खुद जाकर देखा। इस दौरान क्या कुछ जयराम ठाकुर की ओर से कहा गया, अधिकारियों को भी उन्होंने दिशा निर्देश दिए हैं, वो हम आपको सुनवाते हैं।
टेन थाउजेंड उसको दे दिया
तो टेन थाउजेंड उनको तो बाकी लोगों को भी राहत हो ना।
बाकी कर रहे हैं और ब्रिज के तैयार कर रहे हैं सर, सभी को देंगे सर, जो भी है जो भी पॉसिबल होगा सर।
हाँ जी, हाँ तो वो करिए, तुरंत जल्दी करिए उसको ना, उसको तुरंत करना चाहिए क्योंकि
प्लीज। थोड़े बारिश की वजह से प्रॉब्लम है ना सर, तो रोड जाम हो गया सर। हमारे स्टाफ छुट्टी में से दो चला गया था, मैं भी एडिशनल चार्ज में आया हूँ, संडे को पहुंचा सर।
चलो आपके तो एडिशनल चार्ज है तो आप तो गौर में है, तो यहाँ पर तहसील, यहाँ तहसीलदार का है,
यहाँ भी है जी, वो सर मैं गोर में हूँ सर, संडे पहुंचा मैं। तहसीलदार तहसीलदार दोनों ही है, दोनों का चार्ज मेरे को दिया एडिशनल चार्ज।
तहसीलदार भी नहीं है, नायब तहसीलदार भी नहीं है।
ट्रांसपोर्ट सर, ट्रांसपोर्ट नायब तहसीलदार ऑलरेडी थे यहाँ पर, तहसीलदार थे, वो ट्रांसफर हो गए, दोनों चार्ज मेरे को दिया एडिशनल, मैंने यहाँ भेजा है।
हाँ हाँ
चलो आप तो खैर बाहर से आकर के कर रहे हैं, आप करिए मैक्सिमम जितना भी हो सकता है।
आ गया आ गया
दो तीन चीजें इसमें हैं जो हमने सब साथी के साथ बैठ करके बातचीत की है।
बस एक मिनट में आगे बाहर आ गया।
उसमें एक तो ये करना है कि जो टोटल डैमेज हुए मकान वो नंबर कितना बन रहा है, थर्टी के जो, जो टोटल लॉस, टोटल लॉस वाले।
थर्टी के करीब है सर। यस सर, थर्टी, थर्टी, तीस, तीस है, तीस इंक्लूडिंग शॉप्स जो है ना, शॉप है, कमर्शियल हाउसेज है, कमर्शियल है चल पड़े, चल पड़े।
हाँ जी, हम्म, मैं कमर्शियल वाला अलग से करिए आप, लेकिन एक बात तो रेजिडेंशियल नहीं, उसमें एक घर तो एक है लेकिन उसका परिवार दो रहते हैं।
और जो रेजिडेंशियल तो एक ही हुआ है कोलैप्स जी, एक रेजिडेंशियल हुआ है, दो अंडर दो तीन हाँ मैं जानता हूँ गुलाब सिंह जी पर ओनर जो है वो सोल ओनर है उनमें, वो गुलाब सिंह जी हैं, उनको हमने टेन थाउजेंड जो फर्स्ट इंटरम रिलीफ
हाँ, यूनिट थ्री हो गया।
लेकिन उनकी फैमिली तीनों अलग अलग रहती सर, तीनों फैमिली वो है।
दिया उन्हीं को दिया,
एक सामने में एक राम सिंह जी का मकान है और उसके
वो कर लेंगे हम, वो हम ट्रेस करके आइडेंटिफाई करके रेट
चलो
बाद
की अपनी कर
वो करिए।
उधर दो तीन मकान और भी
लेंगे सर, वो कर लेंगे
और, और दूसरा जो है ना, इसको, इसका मैकेनिज्म कौन
बाजार में।
ओके सर,
मॉनिटर कौन कर रहा है यहाँ पर, बात यह है रिलीफ के
तो नहीं हो सर, साहब आ रहे हैं, उनका एविडेंस था वो तब गए थे, अब आ रहे हैं, रास्ते में पहुंचने वाले हैं सर, एस डी एम साहब
तो कुछ भी तो कुछ तो करना पड़ेगा ना, वैसे भगवान भरोसे थोड़ी छोड़ सकते हैं।
कोर्ट एविडेंस ले
यहाँ पर, यहाँ पर पीडब्ल्यूडी के साथ कोऑर्डिनेशन, आईपीएस की सप्लाई बंद है, उसके बाद सारी
सर, पीडब्ल्यू में सर
आई पीछे तो है नहीं ना है ना एस डी यहाँ।
चीजें जो है,
बिजली नहीं है, पानी नहीं है, पानी बंद है तीन चार दिनों से, तीन दिनों से।
बिजली, बिजली भी नहीं है यहाँ पर, तो मतलब
इलेक्ट्रिसिटी जी के साथ वो मेरी बात हुई सर, मैं जहाँ ठहरा हूँ तो ऊपर वहाँ भी लाइट नहीं थी, पूरी रात अंधेरे में रहा, मेरी बात हुई उनसे, लेकिन कुछ तारे हैं जो टूटी हुई वहाँ थोड़ा शॉर्ट सर्किट होने का वो है ना सर, क्योंकि लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है।
चलो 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 आप बेस्ट पॉसिबल जितना जल्दी करिए और इसकी डिटेल एक वर्कआउट करके ना मुझे, मुझे भी आप लोगों ने उपलब्ध कराना।
हाँ जी बस सर, यस सर, राइट सर, बिल्कुल सर।
तो मंडी में भयंकर तबाही हुई है और आंकलन अभी किया जा रहा है कि पूरे जिला भर में कितना नुकसान हुआ है। लेकिन वहीं दूसरी ओर सोलन की अगर हम बात करें तो आपको बता दें कि सोलन में अभी भी कोहराम जारी है प्रकृति का। जिला में इस वक्त कई सड़कें बंद हैं। कालका शिमला राष्ट्रीय उच्च मार्ग भी, उच्च मार्ग पाँच जो है वो भी भूस्खलन के साथ और सड़क धंसने की वजह से बाधित हो चुका है, जिसके कारण यहाँ पर यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दोनों तरफ वाहनों का लंबा जाम लग गया है। कई जगह यहाँ पर लैंडस्लाइड भी हुआ है। हालांकि आपको बता दें कि लोग जो है वहां पर पुलिस प्रशासन के साथ सहयोग कर रहे हैं। राहत बचाव कार्य अगर कहीं होना है तो उससे उसमें मदद कर रहे हैं। और आपको बता दें कि यहाँ पर अगर एन एच पाँच की बात करें, क्योंकि वहाँ लैंडस्लाइड हुआ है काफ़ी ज़्यादा, जिसके चलते आज सोलन सहित आसपास के जितने भी इलाके थे वहाँ पर रोज़मर्रा की जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, दूध, ब्रेड, ये सारी सप्लाई भी आज वहाँ पर आवश्यक वस्तुओं की नहीं हो पाई है। मुख्यालय यहाँ पर सोलन मुख्यालय की शामती की अभी आप तस्वीरें देख रहे हैं, जहाँ पर आज सुबह पहाड़ी से भारी मात्रा में पानी, मलबा और एक बड़े-बड़े जो पत्थर हैं वो नीचे आ गए, रिहायशी इलाके में पहुंचे और यहाँ पर एक मकान और मंदिर का जो एक गेट है बताया जा रहा है, उसके साथ एक ट्रांसफार्मर, उन्हें काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। खतरे की जद में मकान आ चुके हैं, कुछ हिस्सा मलबे में भी दब गया है और एक मकान इसी इसी जगह पर एक मकान आप देख सकते हैं कि गिर भी गया है, पूरी तरह से मलबे में दफन हो गया है वो पूरा का पूरा मकान। आपको बता दें कि इस इस हादसे की वजह से ये जो शामती में भूस्खलन हुआ है, इसके चलते सोलन से राजगढ़ का जो संपर्क है, सड़क संपर्क, वो भी पूरी तरह से टूट चुका है। हालांकि प्रशासन की बात करें तो वो सड़क मार्ग को बहाल करने का प्रयास निरंतर कर रहा है। अभी भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जेसीबी मौजूद है, रास्ते पर काम किया जा रहा है, मलबा हटाने का काम चल रहा है, लेकिन जाहिर सी बात है कि जिस तरह से तबाही हुई है वो चंद मिनटों या चंद घंटों का काम नहीं है, इसमें पूरा दिन भी लग सकता है और लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान नजर आ रहे हैं। खासतौर पर एनएच पाँच की बात करें, एनएच पाँच अभी भी बाधित है, जिसके चलते वहां पर वाहनों की एक लंबी कतार लग गई है। काफ़ी दिक्कतों का सामना एनएच पाँच पर भी लोगों को करना पड़ रहा है। और ये जहां पर भूस्खलन हुआ है उसके आसपास के आप इलाके को देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पर घर और बिल्डिंग्स बाकी भी बनी हुई हैं, तो जाहिर सी बात है इनमें भी अब खतरा पैदा हो गया है। तबाही अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रही है। हालांकि आज मौसम ज़रूर साफ है, तो जिसके चलते जो हमारा राहत और बचाव कार्य है वो थोड़ा तेज़ी से हो रहा है। सड़कें साफ करने का काम तेज़ी से हो रहा है। जहां पर दो दिन में, पिछले दो दिनों में मशीनरी नहीं पहुंच पाई थी, वहां पर मशीनरी भी पहुंचा दी गई है और युद्ध स्तर पर काम चल रहा है। लेकिन परेशानी बस इतनी सी है कि प्रकृति कितनी देर शांत रहती है और कब रौद्र रूप धारण कर ले, इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। प्रदेश भर में जगह जगह अभी भी अगर हम बात करें, हजारों सैलानी फंसे हुए हैं। प्रशासन लगातार राहत और बचाव कार्य कर रहा है। कहीं पर सड़क मार्ग से तो कहीं हेलीकॉप्टर के जरिए लोगों को रेस्क्यू करने का अभियान जारी है। chandertal की हम ये तस्वीरें आप देखिए किस तरह से जाम में लोग फंसे हुए हैं, वाहनों की लंबी कतारें लगी हुई हैं और दिक्कत अब ये भी आ रही है कि ये मंडी की तस्वीरें हैं जहां पर ये बताया जा रहा है कि जो ट्रक चालक यहां फंसे हुए हैं और जो आसपास के दुकानदार हैं उन्होंने एकाएक यहाँ पर खाने पीने के जो चीज़ें हैं उनके दाम बढ़ा दिए हैं। ये इस चीज़ की शिकायत भी यहाँ से सामने आई है। हालांकि शासन प्रशासन लगातार यही अपील कर रहा है कि आपदा की स्थिति है, इसमें लूट ना मचाएं, जितना संभव हो लोगों की सहायता करें। लेकिन इस बीच कुछ ऐसे भी वाक्य सामने आ रहे हैं जहां पर इस आपदा के समय में अवसर ढूंढने में लगे हुए हैं कुछ लोग और खुली तरह से लूट हो रही है। जो रास्ते में वाहन फंसे हुए हैं उनमें जो सवार लोग हैं उनके साथ। दूसरी ओर अगर हम बात करें तो देखिए जगह जगह पर मदद पहुंचाने का काम किया जा रहा है। चंद्रताल में बीते कुछ एक दिनों से काफी ज्यादा लोग फंसे हुए थे। चंद्रताल की बात करें 300 से ज्यादा लोग यहां पर फंसे हुए थे, जिन्हें रेस्क्यू करने के लिए आज सुबह पांच बजे ही ऑपरेशन जो है वो शुरू कर दिया गया। पहली टीम मशीनरी के साथ लोसर से चंद्रताल के लिए रवाना की गई। दूसरी टीम काजा से एडीसी राहुल जैन की अध्यक्षता में रवाना की गई और 40 लोगों का रेस्क्यू दल, जिसमें लोसर गांव के और पंगमो गांव के जो स्थानीय युवा हैं वो भी शामिल हुए। स्पीति के अन्य गांव के जो बाकी लोग हैं वो भी शामिल हुए। स्पीति प्रशासन शामिल है, आईटीबीपी, बीआरओ और पुलिस के सदस्य भी इस रेस्क्यू दल में शामिल हैं। यहाँ पर आपको बता दें कि चंद्रताल में जो टूरिस्ट फंसा हुआ है तीन दिन से यहाँ पर फंसे हुए हैं, तीन से चार दिन से तीन सौ के करीब लोग हैं। कुछ स्टाफ, क्योंकि वहां पे कैंपिंग साइट्स भी हैं, वहां का स्टाफ भी फंसा हुआ है। हालांकि उन लोगों तक जो है आपको बता दें कि खाने पीने की व्यवस्था उनकी कर दी गई थी, सुरक्षित जगह पर उन्हें रखा गया है। लेकिन अब जो है रेस्क्यू आज सुबह से उनके लिए ऑपरेशन जो है वो शुरू कर दिया गया था। बाकायदा यहाँ पर आपको बता दें कि इन तमाम लोगों को, ये जो लोग फंसे हुए हैं, इन्हें लिफ्ट करके लाया जाएगा। हेलीकॉप्टर, सेना का हेलीकॉप्टर भी यहाँ पर भेज दिया गया है, जो इन तमाम लोगों को, जो 300 के करीब करीब लोग चंद्रताल में फंसे हुए हैं, उन्हें रेस्क्यू करके लाएगा। वहीं तोश में भी आपको बता दें 400 से 500 पर्यटक फंसे हुए हैं जिनसे संपर्क हो गया। ऊपरी इलाकों की बात करें, देखिए जो पहाड़ी इलाके हैं बहुत ज्यादा या बहुत ज्यादा दुर्गम जो इलाके हैं, वहां पर जो टूरिस्ट पहुंचा था या वहां के जो स्थानीय लोग हैं, एक दिक्कत ये भी आ रही थी कि खराब मौसम की वजह से नेटवर्क का इश्यू आ रहा था, फोन पर संपर्क नहीं हो जा हो पा रहा था, कई जगह पर नेटवर्क ही नहीं था। लेकिन अब जब मौसम साफ हुआ है तो संपर्क भी हो रहा है। तोश में भी बताया जा रहा है कि 400 से 500 लोग फंसे हुए थे जिनसे संपर्क हो चुका है और ये सभी लोग बताए जा रहे हैं कि सुरक्षित है, इन्हें भी वहां से निकालने का काम जल्द किया जाएगा। इसके अलावा किन्नर कैलाश की बात करें, यहाँ पर उन्नीस श्रद्धालुओं को रेस्क्यू किया गया है और प्रदेश भर में इसी तरह से जो राहत एवं बचाव कार्य है वो युद्ध स्तर पर चल रहा है। जानकारी दी है प्रधान सचिव ओंकार शर्मा ने, क्या कुछ उन्होंने पूरे रेस्क्यू अभियान को लेकर कहा है वो हम आपको सुनवाते हैं।
में लगभग हमारे 10 से 12 जो है मेजर और माइनर जो फुट ब्रिज जो है जो वो बह गए हैं। तो ऐसा नुकसान जो है 1962 के बाद जो है पहली बार byas river का जलस्तर इतना बड़ा है, जिससे कि आपने देखा होगा कि बड़े ब्रिज जो है हमारे जो मोटर योग्य थे वो बह गए हैं। आ, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि पिछले दो दिनों में भारी बा, बारिश के बावजूद हम लोगों ने लगभग जो है सौ लोगों को जो है जो नदी के बीच में फंसे हुए थे उनको हमने रेस्क्यू कर लिया। एनडीआरएफ, पुलिस और होम गार्ड और स्थानीय लोगों की मदद से हम लोगों ने उनको रेस्क्यू किया। हमने किसी भी व्यक्ति की जो नदी के बीच में फंसे हुए थे, चारों तरफ पानी से घिरे थे, उनको जो हमें मृत्यु नहीं होने दी। इसका यह मतलब है कि स्टेट गवर्नमेंट की जो रिसोर्सेज थे and man and material and machinery there जो वो स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे डिप्लॉय थी और तुरंत उन्होंने एक्शन लिया। जहां तक और अभी टूरिस्ट और लोगों का स्टैंडर्ड होने का प्रश्न है तो 300 के लगभग जो लोग हैं वो chandertal, जो चंद्रभागा रिवर की चंद्रा एक रिवर है उसमें, वो अभी सभी सेफ है। खाने पीने की सारी प्रकार की व्यवस्था है। हम लोगों ने सवेरे पांच बजे काजा साइड से एक बहुत बड़ा रेस्क्यू दल गाड़ियों के साथ जो है भेज दिया है, क्योंकि कुंजम और लोसर के आसपास पिछले दो तीन दिनों से बर्फबारी हुई है जो कि बहुत अनयूजुअल है। इस आ, इस समय में जून जुलाई में सामान्यतः जो है बर्फबारी नहीं पड़ती है, तो उनको हमने भेज दिया है। मेरी अभी तो एक घंटे पहले की खबर है कि जो हमारा कुंजम पास के टॉप में वहां पर ये टीमें पहुंच चुकी है। वहां से आठ दस किलोमीटर का अभी chandertal का जो रास्ता है वहां पे भी हमने दूसरी तरफ से भी और ये बताया गया कि एक व्यक्ति की जो है थोड़ी ब्रीदिंग की प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि दो तीन दिनों से वहां पे स्टैंडर्ड था। मैंने ये बताया आपको कि रहने पीने राशन की कोई समस्या नहीं है, खाने पीने की कोई समस्या नहीं है, कंबल आदि आदि सब कुछ था, लेकिन क्योंकि हाई अल्टीट्यूड में होने के के कारण कुछ एक दो लोगों को जो ब्रीदिंग की प्रॉब्लम हुई है, हमने हेलीकॉप्टर रिक्विजिशन किया है। ठीक इस समय जो जब हम मैं आपसे बात कर रहा हूं, अभी तक जो एयरफोर्स का जो हेलीकॉप्टर है वो भुंतर में लैंड कर गया होगा। फर्दर वहां पे जो है फिर वो डिप्लॉय किया जाएगा chandertal से लोगों को रेस्क्यू करने में। अगर ज्यादा जरूरत पड़ी, अगर हमारे जो दूसरा वाला जो मेथड है वो कामयाब नहीं होता है और अगर जरूरत पड़े तो स्टेट गवर्नमेंट जो है ज्यादा हेलीकॉप्टर रिक्विजिशन करके लोगों को वहां से भी इवैक्यूएट करेगी। लेकिन आज के समय में इस समय तक अभी तक कोई ऐसी इमरजेंसी वाली कोई ज्यादा बात नहीं है, लेकिन फिर भी स्टेट गवर्नमेंट ने बाई एयर और बाई रोड भी दोनों प्रकार के हम लोगों ने ऑप्शन किए हैं और दोनों प्रकार से प्रयास किया जा रहा है ताकि इन सभी स्टैंडर्ड लोगों को वहां से निकाल लिया जाए।
सर कनेक्टिविटी।
अभी जो है क्योंकि आपको पता है परसों जो है भारी बारिश के कारण जो है जो गाद थी, जो हमारे लारजी प्रोजेक्ट के जो हमारा पट्टा जो पावर हाउस था उसमें पानी घुस गया, क्योंकि वो दस से आठ से दस फुट जो पानी जो है सड़क लेवल से ऊपर आ गया और अनप्रेसिडेंटेड रेन के कारण जो पावर हाउस में घुस गया, तो इसलिए वो शट डाउन कर दिया गया है। इसी प्रकार से बहुत सारे हमारे जो पावर हाउस है वो शट डाउन हो गए, इस कारण से थोड़ा बिजली की समस्या है। लेकिन हमने सैटेलाइट फोन दे करके हमारी टीमें कल रात से चली हुई हैं, वो मलाना पावर हाउस में पहुंच गई है। वो कम्युनिकेशन का माध्यम केवल मात्र सैटेलाइट फोन है जो जिला प्रशासन ने प्रोवाइड किया है। तो मुझे लगता है कि अब मलाना पावर हाउस को जो है चला करके कुल्लू जिले में जो है, कुल्लू और मनाली में जो बिजली सप्लाई जो है आज हम उसको जो है नॉर्मल करने की कोशिश करेंगी। उसके कारण जब ये नॉर्मल हो जाएगा तो जितनी भी हमारी जो कनेक्टिविटीज की जो आप बात कर रहे हैं, मोबाइल की बात करते हैं या फिर आप इंटरनेट की बात करते हैं, मुझे लगता है वो भी रिस्टोर हो जाएगा। पिछले कल माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी ने और।
तो देखिए, लगातार ये जो बारिश जारी है, कहीं ना कहीं ये जो बारिश हुई है बीते तीन दिन, इससे पूरा जनजीवन Himachal Pradesh में अस्त व्यस्त हो गया है। कुल्लू की बात करें तो यहाँ पर भूतनाथ ब्रिज के पास एक बार फिर से लैंडस्लाइड की खबर सामने आई है। वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि लगातार जारी बारिश के बीच में shrikhand महादेव यात्रा को फिलहाल पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। दो दिनों से ये जो बारिश हो रही थी, इसके चलते बताया जा रहा है कि सभी कैंपों में भी पानी घुस गया है। पार्वती बाग से श्रद्धालु, मेडिकल स्टाफ, प्रशासनिक अधिकारी और कर्मचारियों संग जो वहां के लोकल कुछ एक लोग हैं, बताया जा रहा है नब्बे के करीब वहां पर लोग जो हैं वो फंसे हुए हैं। हालांकि यहां पर यह भी एक दिक्कत है कि पार्वती बाग से नीचे का जो रास्ता है वो क्षतिग्रस्त हो गया है और यात्रा को लेकर फिलहाल यही कहा गया है कि जो श्रद्धालु पहुंचे भी हैं यात्रा पर जाने के लिए, उनसे भी सुरक्षित वापस जाने की अपील की जा रही है, क्योंकि पानी का बहाव भी तेज है और ऊपर बहुत सारे रास्ते जो हैं फिलहाल टूटे हुए हैं। भूतनाथ पुल के पास जिस तरह से हमने आपको बताया ताज़ा लैंडस्लाइड भी कुल्लू में हुआ, तो कुल्लू में भी कहीं ना कहीं तबाही बहुत ज़्यादा हुई है और अभी भी वो जारी है। लेकिन इसी बीच अगर हम shrikhand यात्रा की बात करें तो वहां से श्रद्धालु लौट भी रहे हैं। आ, क्या कुछ बातचीत हुई है shrikhand यात्रा पर जो गए श्रद्धालु थे, उन्होंने खुद अपनी स्थिति वहां बताई है कि क्या दिक्कतें उन्हें पेश आई हैं, उसके बारे में हम आपको सुनवाते हैं।
हैं? ठीक है, पहुंच गए आप लोग? पहुंच गए ऊपर? कहाँ तक पहुंचे? हैं? सिंहघाट तक पहुंचे। फिर क्या हुआ?
वहाँ पे बोल रहा था कि अभी आगे रास्ता खराब है, पानी
अच्छा,
उसके बाद मना कर दिया।
क्या बताया सिंहघाट में कि दो तीन दिन रुकना पड़ेगा, है ना?
दो दिन रुकना पड़ेगा, फिर बोला कि रद्द हो गई अब यात्रा।
अच्छा, अब रद्द हो गई यात्रा, तीन दिन दो तीन दिन रुकना पड़ेगा। फिर आपने क्या प्लान किया अब?
दो लोग ऊपर से आ रहे थे, वो बोल रहे थे कि मत ही लाना, वो ग्लेशियर फट गया है और पानी गिरने झरने वो ऊपर ऊपर से जा रहे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ, पहले वाला वो कुछ दिन पहले हुआ था ना, तीन दिन पहले, है ना? तो आप कहाँ के रहने वाले हैं? आप आगरा से हैं। अब वापस जा रहे हैं आप लोग क्योंकि मौसम खराब हो चुका है। हाँ, ऊपर क्या जाना चाह रहे थे लेकिन मौसम खराब होने की वजह से नहीं जा पा रहे हैं। ठीक है, अब आपके पास गाड़ी है? आपके पास तो कैसे जाएंगे आप नीचे? पैदल जाएंगे? चलो ठीक है, थोड़ा रिस्क क्या गए, पत्थर गिरते रहते ऊपर से ना भाई, वो ध्यान से चलना थोड़ा है ना, जो लोग जाना है इकट्ठे नहीं चलना, ठीक है। अब मुश्किल तो हो गया, प्राकृतिक वो है, बारिश हो रही है।
चलिए, वहीं अगर बात हम राजधानी शिमला की भी करें तो यहाँ पर भी जगह जगह आफत बरसी है और अब यहाँ दिक्कत ये हो गई है क्योंकि शिमला समेत बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पर पानी और बिजली का संकट पैदा हो गया है। कई इलाकों में blackout है, जिस तरह से हमने आपको बताया। कई जगह पर जो दिक्कत आ रही है क्योंकि पानी की जितनी भी परियोजनाएं थी काफ़ी उन पर असर पड़ा है। हज़ारों इस वक्त जो हमारी पानी और पनविद्युत परियोजनाओं की अगर आप बात करें वो ठप पड़ी हुई हैं। ऐसे में शिमला में एक बार फिर से पानी का संकट गहरा गया है। पिछले तीन दिनों से भारी बारिश के चलते यहाँ पर परियोजनाओं में पूरी तरह से गाद आ गई थी और प्रयोज जो चावा पेयजल परियोजना हमने आपको बताया था कि वहां पर पंप हाउस जो है वहां पानी भर गया था, वो पूरी तरह से डूब चुका है, पंपिंग ठप हो चुकी है। गिरी और गुम्मा पेयजल परियोजना में भारी गाद आ गई है, जिसके चलते यहां पर दो से तीन दिन से लोगों को पानी नहीं मिल पा रहा है। आज भी यही समस्या देखने को मिली, शहर के लोग परेशान हैं क्योंकि पानी नहीं आ रहा। हालांकि यहां पर अब जो है इस भयंकर संकट के बीच में टैंकर्स की मदद ली जा रही है और टैंकर के जरिए पानी पहुंचाया जा रहा है। आपको बता दें कि खुद महापौर सुरेंद्र चौहान ने मोर्चा संभाला हुआ और था आज, और लोगों को घर घर जाकर उन्होंने टैंकर के जरिए लोगों से लोगों को जो है पानी भी मुहैया करवाया। इस दौरान उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि समस्या है, भारी बारिश के चलते ये समस्या आई है, लगातार काम किया जा रहा है और जल्द ही ये जो समस्या है इसे दुरुस्त कर लिया जाएगा, क्योंकि पानी जो है वो बहुत ज़्यादा गाद भर चुकी है, उसी वजह से यहाँ पर ये दिक्कत हो रही है। लेकिन आ, जल्द ही, क्योंकि अगर मौसम साथ देता है तो फिर आने वाले कुछ एक से दो दिनों में ये समस्या पूरी तरह से हल हो जाएगी और शिमला शहर को भरपूर पानी जितना ज़रूरत है उतना पानी मिलेगा। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और बात सिरमौर की करते हैं। सिरमौर की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा तबाही हुई है। लोग यहाँ पर अगर आप देखिए तस्वीरें कई जगह, ये तस्वीर जो है ये अपने आप में ये बयां कर रही है कि Himachal Pradesh इस वक्त किस परिस्थितियों से, किन स्थितियों से जूझ रहा है। शादी ब्याह का मौका भी चल रहा है और यहाँ पर एक बारात दुल्हन को लेकर वापस अपने घर लौट रही है, लेकिन क्योंकि पुल टूट गए हैं, नाले उफान पर है और ऐसे में मुश्किल से यहाँ पर लोग अपने घर की ओर, बारात अपने घर की ओर वापस लौटती हुई आपको दिखाई दे रही है। तो ये दिक्कत Himachal Pradesh में बहुत जगह पर देखने को मिली है। कई जगह पर बारात समय पर पहुंच ही नहीं पाई, कई जगह पर मुहूर्त पर जो है बारात नहीं पहुंच पाई, कई जगह पर बाराती जो है वो बीच गाड़ियों में लैंडस्लाइड में ही अटके रहे और कई जगह इस तरह की तस्वीर आई जहां पर खड्ड नाले पाल पार कर जो है विवाह समारोह संपन्न किए गए। तो ये काफी ज्यादा दिक्कत है। दूसरी तस्वीर हम यहाँ पर आपको दिखाना चाहेंगे, गिरी नदी में राजबन के समीप एक टापू पर पांच के करीब जो है बताए जा रहे हैं कि मजदूर फंसे हुए थे, जहां पर प्रशासन ने ड्रोन की मदद से दवाई पहुंचाई है। यहां पर पिछले चार दिन से जिस तरह से लगातार बारिश हो रही है, क्रशर प्लांट में काम कर रहे मजदूर वहां पर फंस गए थे। तस्वीरें दिखाना चाहेंगे, ड्रोन के जरिए जिस तरह से वहां पर दवाइयां पहुंचाई गई, मजदूरों को रेस्क्यू करने का हालांकि इससे पहले प्रयास भी किया गया, वो तस्वीरें भी हम आपको स्क्रीन पर जल्द ही दिखाएंगे। मजदूर पांच से छह लोग बताए जा रहे हैं कि टापू पे मजदूर फंस गए थे, जिन्हें रेस्क्यू करने का काम पिछले दिन किया गया, लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन नाकाम रहा, जिसके चलते यहां पर आज एक बार फिर से जहां एक और रेस्क्यू करने का का काम शुरू किया गया, वहीं ड्रोन के माध्यम से जो जरूरी दवाइयां हैं वो भी मजदूरों तक पहुंचाई गई हैं। एयरलिफ्ट करने की संभावनाओं को भी फिलहाल यहां पर तराशा जा रहा है, क्योंकि यहां दिक्कत यह है कि चारों तरफ नदी का तेज बहाव है। लेकिन ये ये जो हंसी है इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं, ये जो खुशी है इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर आपदा के समय भी आप एक साथ मिलकर रहते हैं या और आपको सहयोग मिलता रहता है तो हर मुश्किल घड़ी को आप पार कर सकते हैं। और देहरादून से बताया जा रहा है कि यहाँ पर राफ्ट का इंतजाम भी किया जा रहा है ताकि सुरक्षित मजदूरों को बाहर निकाला जाए। प्रशासन की टीम जो है वो मौके पर मौजूद है, हर संभव कोशिश यहाँ पर की जा रही है। कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं आफत Himachal Pradesh पर जरूर आई है, लेकिन शासन प्रशासन मुस्तैदी से इस आपदा से निपटने के लिए अब युद्ध स्तर पर काम करता हुआ नजर आ रहा है। प्रदेश में नदी किनारे बने होटल, घर ताश के पत्तों की तरह बीते दिन बह गए। अभी भी कोहराम जारी है। हालांकि आज थोड़ी सी राहत ये है कि मौसम ने साथ दिया और अधिकार अधिकतर जो जगह है वहां पर धूप खिली है, जिसके चलते कहीं ना कहीं जो राहत एवं बचाव कार्य है उसमें जरूर तेजी आ रही है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। आप सुरक्षित रहिए, अपनों का ख्याल रखिए, अपना ख्याल रखिए। इसी अपील के साथ मैं अभी आपसे लेना चाहूंगी इजाजत। नमस्कार।